हेलो एवरीवन, तो UPSSSC के द्वारा फाइनली पीटी का एग्जाम लेने के बाद, उसके रिजल्ट के बाद, जिसका लगातार एक इंतजार हो रहा था कि फाइनली वैकेंसीज कब आगे की क्लियर की जाएंगी, लेखपाल के पदों की vacancy कब आएगी और अन्य प्रकार के जो एग्जाम UPSSSC के अंतर्गत होने थे उनकी vacancy कब तक आने वाली है। और इस कड़ी में आप सभी के लिए अच्छी खबर यह है कि फाइनली UPSSSC ने पहली vacancy पोस्टेज यहां पर एक पोस्ट को लेकर, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पदों को लेकर यहां पर उन्होंने vacancy निकाल दी है और ये शुरुआत है। आप सभी के लिए खुशखबरी है। जरूरी नहीं हो सकता आप लेखपाल के पदों का वेट कर रहे हो, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, क्या है लेखपाल के बारे में, क्यों ये आपके लिए एक Important News हो सकती है और आगे की किस तरीके की चर्चा रहेंगी। आप हमारे साथ यहाँ पे लगातार जुड़े रहिए, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि अब लगातार हम UPSSSC पर नजर रखने वाले हैं। जो भी एग्जाम आने वाले हैं, जो भी उससे रिलेटेड न्यूज होने वाली, जो भी अपडेट आने वाली हैं, बैचेस को लेकर, स्टडी को लेकर, स्ट्रेटजीज को लेकर, हर चीज के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और जो भी वीडियो आएंगे वो आपके एग्जाम को लेकर फोकस रहेंगे। और इसी कड़ी में आपको ये दूसरा वीडियो मैं लेकर आ रहा हूं। यहां पर देखिए जो जानकारी है आप सभी के लिए खुश होने वाली बात इसलिए है, मैंने पहले भी कहा कि फाइनली UPSSSC ने आप सभी के लिए एक पोस्ट निकाली है, सृजन कर दिया है। अगर आप यहां पर स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पदों का वेट कर रहे थे तो छोटी मोटी वैकेंसीज नहीं निकाली गई। आप देख सकते हैं पदों की संख्या 9212 पदों के लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पोस्टेज यहां पर निकाली गई हैं, vacancy यहां पे निकाली गई है। आप देख सकते हैं यहां पर एक चीज जो आपको बताने वाली है, जो Important फैक्ट है। पहली चीज तो यहां पे देखिए बिगिन कब होने वाला है, तो 15 तारीख से 15 दिसंबर से ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है और ये आपको 5 जनवरी तक चलने वाला, 5/1/2022 तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इस चीज में जो सबसे Important पहलू, जो एलिजिबिलिटी वहां पे लिखी गई है, पीईटी, पीटी एग्जाम आपका मस्ट बी क्वालिफाइड लिखा हुआ है। अगर आपने पीटी का एग्जाम दिया है तभी यहां पर UPSSSC जो भी फ्यूचर vacancy निकालने वाली है वहां पर आप क्वालिफाई किए होंगे, पीटी का एग्जाम क्लियर किया होगा तभी वहां पे होंगे। अब पीटी को लेकर यहां पर आपको ध्यान रखना है, इसमें आपको पीटी का एग्जाम जो भी कट ऑफ जो होगा निर्धारित किया जाएगा, उस कट ऑफ के आधार पर आप यहां पे सिलेक्शन होंगे। इसी तरीके से इस पदों को यदि आप भरना चाहते हैं तो सरकारी रिजल्ट पे जाइए, UPSSSC की वेबसाइट्स पे जाइए, फॉर्म आ चुके हैं, वहां पे जाइए, इनको फिलअप करिए, देर मत कीजिए क्योंकि काफी ऑलरेडी आपने वेट कर लिया है। लेकिन यदि आप यहां पे लेखपाल के पदों का वेट कर रहे हैं तो उसके लिए भी एक Important News है। न्यूज ये है कि हो सकता है लेखपाल एग्जाम की जो vacancy है वो नेक्स्ट वीक आने वाली है, अगले हफ्ते, नेक्स्ट वीक आप सभी तैयार रहिए, अगले हफ्ते से हो सकता है इसके आपको फाइनली यहाँ पे vacancy आ जाए। लेखपाल के पदों को लेकर हम लगातार वेट कर रहे हैं, सात हजार आठ सौ बयासी पदों को लेकर चर्चा कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे न्यूज एक ये भी आ रही है खुशखबरी कि आप लोगों के लिए पदों की जो संख्या है, लेखपाल के पदों की संख्या प्रशासन ने और भी यहाँ पे डिमांड की थी कि आपको अगर और भी पद खाली हुए हैं तो उनको भी इसके साथ जोड़ दिया जाए और इसके तहत यहाँ पे जो पदों की संख्या है ये बढ़ सकती है, बढ़ भी सकती है, करीब ये नौ हज़ार से दस हज़ार vacancy भी जा सकती है। लेखपाल के पदों की संख्या भी बढ़ने के चांसेस यहाँ पर हैं। तो आप सभी तैयार रहिएगा पढ़ाई को लेकर, स्ट्रेटजी को लेकर, सारा यहाँ पे हम स्ट्रेटजी लेकर डिस्कस करेंगे किस तरीके से आपको कार्य कार्यशाला रहेगी, आपको कैसे आपको तैयारी करनी है। इसके लिए यहाँ पर हम नया बैच भी ओपन करेंगे, न्यू बैच ओपन करेंगे। बस हम वेट इस चीज का कर रहे हैं कि थोड़ा और भी क्लियर हो जाए, इसके बारे में जानकारी थोड़ी और क्लियर हो जाए, क्योंकि अभी न्यूज आ रही है और यहां पर इस बार इस पर थोड़ा सा ज्यादा बिलीव कर सकते हैं कि फाइनली यहां पे यूपी ट्रिपल एनसी ने एक vacancy यहां पे निकाल दी है। तो इससे चांसेस और बढ़ गए हैं कि लेखपाल के पदों का जो होता है नेक्स्ट वीक तक आने के चांसेस हैं। और एग्जाम इसके कंडक्ट मान लीजिए आपको बहुत ज्यादा समय नहीं भी देंगे तो कम से कम एक महीने का तो समय फिर भी देने वाले हैं। तो फरवरी में जहां तक हो सकता है ये एग्जाम लें, तब तक हमारे पास 40-45 दिन 50 दिन जो भी हमारे पास मिलेगा हम वहां पे तैयारी करने वाले हैं, अच्छे से करने हैं। क्विक रिवीजन कोर्स स्टार्ट करेंगे। आपको जल्दी से इस एग्जाम को प्रिपेयर करने में कम से कम दिनों में आपके कंप्लीट कोर्सेज की तैयारी की जाएगी पूरी। यहां पे एक स्पेशलिस्ट हम टीम इसके लिए लेकर आएंगे और यहां पर मैं खुद यहां पर इस टीम का एक नेतृत्व करूंगा और आपको अपने अन्य टीचरों के साथ इस कंप्लीट कोर्स को, लेखपाल के पदों के लिए कंप्लीट कोर्स लेकर आएंगे। बहुत ही जल्दी, यहां पे ज्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा आपको, दो चार दिनों में इसकी vacancy से रिलेटेड जो भी जानकारी आएगी उसके साथ साथ नए बैच की भी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो अगला वीडियो जो होगा हो सकता है आपके बैच से रिलेटेड हो या लेखपाल के पदों को रिलेटेड हो, लेकिन आज फिलहाल ये जो जानकारी है आप सभी के लिए कि यहां पे तैयार हो जाइए आप अपने एग्जाम के लिए। पहला जो vacancy क्लियर कर दी गई, इसका आप कह सकते हैं पहला कदम है यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस ने आगे बढ़ा दिया है। आगे की जो रणनीति होगी, जो चर्चा होगी, देखिए ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। चार सब्जेक्ट हैं, सिलेबस ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया है। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा कोर्स हम तैयार करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग पूरी स्ट्रेटजी बनाएंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे गाइडेंस दिया जाएगा, रिवीजन तैयार किया जाएगा, टेस्ट सीरीज जो भी वहां पर प्रोवाइड की जाएगी। टीम आपके साथ पूरी तरीके से जुड़ेगी, आपको हर तरीके से यहाँ पे चीजों को बताएगी, समझाएगी, एग्जाम के लिए यहाँ पे प्रिपेयर कराएगी और आपके जो भी डाउट्स होंगे वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, डायरेक्ट मेरी टीम के साथ जुड़ सकते हैं, उनसे वहां पे पूछ सकते हैं। ऑलरेडी इसके लिए मैंने यहाँ पे एक टेलीग्राम चैनल भी है हमारा, यहाँ पे अलग से हमने बना लिया है, यहाँ पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इसका नाम है Azad UP exam prep academy, ठीक है। ये आप टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इस चैनल पे जो भी जानकारी होंगी, गतिविधियां होंगी, उससे रिलेटेड आपको लगातार इस पर हम अपडेट करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। तो आप लोगों के लिए ये वीडियो जो होता है ये न्यूज़ बताने के लिए थी कि आप सभी तैयार रहिए, अपने आप को यहाँ पे प्रिपेयर्ड रखिए, इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर्ड रखिए, सिलेबस को अच्छे से देख कर रखिए। और यहाँ पर हम आपके साथ बहुत जल्दी अगले वीडियो में बैचेस से रिलेटेड और बाकी अन्य जानकारियों के लेखपाल से रिलेटेड कराने वाले हैं। Thank you so much आज के लिए, गुड लक और अच्छे से प्रिपरेशन करिए और अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और अपना ख्याल रखिए। Good luck.